पहली बार करने जा रही हैं vatsavitri व्रत तो न करें ये गलतियाँ, वैवाहिक जीवन में बनी रहेगी खुशहाली। हिंदू धर्म में हर एक पर्व का विशेष महत्व है और किसी भी व्रत त्योहार में पूजन बड़े ही विधि विधान से किया जाता है। इन्हीं में से एक पर्व है वट सावित्री का व्रत। इस पर्व में मुख्य रूप से बरगद के पेड़ की पूजा होती है और इसी वृक्ष की परिक्रमा की जाती है। हर साल ज्येष्ठ महीने की अमावस्या तिथि को वट सावित्री का व्रत रखा जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं अपने पति की दीर्घायु होने की कामना में व्रत उपवास करती है। इस मौके पर बरगद के वृक्ष की पूजा की जाती है। मान्यता है कि इस दिन जो भी स्त्री पूरी श्रद्धा से वट वृक्ष की पूजा करती है उसकी मनोकामनाएं पूर्ण होती है और उनके पति को दीर्घायु का वरदान मिलता है। इस साल यह पर्व 6 जून को मनाया जाएगा क्योंकि हिंदू पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह की अमावस्या तिथि इसी दिन पड़ रही है। यदि आप नई दुल्हन हैं या जल्दी ही आपकी शादी हुई है और इस साल आप पहली बार वट सावित्री का व्रत करने जा रही हैं तो आपको कुछ गलतियों से बचना चाहिए। आइए इसके बारे में विस्तार से जानें। यदि आपकी जल्दी ही शादी हुई है और आप पहली बार वट सावित्री की पूजा कर रही हैं तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है कि आप पूजा के दौरान कुछ विशेष रंगों के कपड़े ही पहनें। मुख्य रूप से आप लाल, पीले या हरे रंग के कपड़ों में पूजन करें। आप इन रंगों से मिलते-जुलते रंग जैसे गुलाबी, नारंगी या मर्जेंडा रंग के कपड़े भी पहन सकती हैं। ये रंग पूजा के लिए उपयुक्त माने जाते हैं और सकारात्मक ऊर्जा को आकर्षित करते हैं। वहीं आपको वट सावित्री व्रत के दिन बरगद के वृक्ष की पूजा करते समय काले, सफ़ेद और नीले रंग के कपड़े न पहनने की सलाह दी जाती है। यदि आप इन रंगों के कपड़ों में पूजा करती हैं तो पूजा का पूर्ण फल नहीं मिलता है। यदि आप पहली बार वट सावित्री का व्रत कर रही हैं तो कोशिश करें कि बरगद के वृक्ष की ही पूजा करें। आप पूजा के लिए घर में बरगद की टहनी तोड़कर न लाएं। यदि आप इस दिन वट वृक्ष की टहनी तोड़ती हैं या इसके पत्ते पेड़ से अलग करती हैं तो आपको पूजा का फल नहीं मिलता है। ज्योतिष की माने तो आप जिस भी वृक्ष की पूजा करती हैं उसे किसी तरह का नुकसान पहुंचाती हैं तो आपकी पूजा पूर्ण रूप से स्वीकार्य नहीं मानी जाती। इसी वजह से वट सावित्री के दिन बरगद के किसी भी हिस्से को तोड़ना नहीं चाहिए। यदि आपकी नई शादी हुई है और आप पहली बार वट सावित्री की पूजा करने जा रही हैं तो 16 श्रृंगार के बिना पूजा न करें। किसी भी सुहागिन महिला को पूजन के दौरान हमेशा 16 श्रृंगार करने की सलाह दी जाती है।
इस दिन आप काले या सफ़ेद रंग की चूड़ी और श्रृंगार सामग्रियों का इस्तेमाल करने से बचें। सोलह श्रृंगार को हमेशा से ही किसी भी महिला के लिए खास माना जाता है और पूजन के दौरान सोलह श्रृंगार करने से पूजा का पूर्ण फल मिलता है। इस दिन यदि संभव हो तो आपको सोने के गहने भी पहनने चाहिए। यदि आप पहली बार वट सावित्री की पूजा करने जा रही हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखने की ज़रूरत है कि हमेशा शुभ मुहूर्त में ही पूजा करें। कई बार हम जल्दबाजी में पूजा के लिए शुभ मुहूर्त का ध्यान नहीं रखते, लेकिन नई दुल्हन को हमेशा पूजा में इसका विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। ऐसी मान्यता है कि यदि पूजा शुभ मुहूर्त में नहीं की जाती है के तो इससे आपके जीवन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। आपको हमेशा इस बात का ध्यान रखने की ज़रूरत है कि आप वट सावित्री के दिन बरगद की परिक्रमा ठीक तरीके से करें। यदि आप पहली बार पूजा करने जा रही हैं और परिक्रमा के सही नियमों को नहीं जानती हैं तो आपको पूजा से पहले परिक्रमा के नियमों की जानकारी ज़रूर लेनी चाहिए। भूल कर भी बरगद की उल्टी दिशा में परिक्रमा न करें। हमेशा आपको परिक्रमा घड़ी की दिशा में ही करनी चाहिए। आपको इस दिन बरगद के वृक्ष की सात परिक्रमा करनी चाहिए और इसमें सात बार ही धागा लपेटना चाहिए। यदि आप गलत तरीके से परिक्रमा करती हैं तो आपको इसके नकारात्मक परिणाम मिल सकते हैं। यदि आप शादी के बाद पहली बार वट सावित्री का व्रत कर रही हैं तो आपको यहाँ बताई बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, जिससे आपको पूजा का पूरा फल मिले और खुशहाली बनी रहे। इससे आपके पति के जीवन में भी समृद्धि बनी रहे और आपके रिश्तों में मिठास आएगी।